Welcome to all of you, myself Deepak Dewangan. आज मैं आपके सामने एक और नए वीडियो के साथ पेश हूँ, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं general introduction of endocrine gland. आज हम पूरा Endocrine ग्लैंड के ऊपर पूरा वीडियो हम पूरा वीडियो सीरीज लेकर आने वाले हैं, जिसमें आज हम लोग सबसे पहला जो हमारा वीडियो रहेगा वो रहेगा general introduction of endocrine gland कि मतलब हमको ये जानकारी होगा कि Endocrine ग्लैंड जो है वो कैसे काम करता है, क्या क्या उसके बिना हमारा जो शरीर है किस तरह से अधूरा सा रहता है। इसके बारे में हम लोग एक जनरल इंट्रोडक्शन देखेंगे। अगर ये वीडियो जो है हमारे पास, अगर हम इसको नहीं अब बनाते हैं और डायरेक्ट मैं अगर Endocrine ग्लैंड को अगर पढ़ाना शुरू कर देता हूँ तो दिक्कत आपको समझ नहीं होगा, इसलिए मैंने इसको स्टार्ट किया हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि Endocrine ग्लैंड में जो है हम पढ़ेंगे जरूर उसमें कि पिट्यूटरी ग्लैंड होगा, थायराइड ग्लैंड होगा, पीनियल ग्लैंड होगा, तो सारे ग्लैंड्स के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड होगा, तो ग्लैंड्स को हम पढ़ेंगे जरूर, लेकिन इस इन ग्लैंड को पढ़ने से पहले हमको इसका जनरल इंट्रोडक्शन मालूम होना चाहिए कि वो किस तरह से इसमें क्या उसका पार्ट होता है, या उसमें बहुत सारे जो केमिकल नाम वगैरह आएगा तो आपको इसमें समझ में आ जाएगा कि कैसे उसमें उसको नाम को दिया गया है और कैसे कहाँ से आया है। ठीक है, तो आज का जो हमारा वीडियो है वो रहेगा जनरल इंट्रोडक्शन पर। तो जनरल इंट्रोडक्शन में देखते हैं तो शरीर की, शरीर के अंदर कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन दो सिस्टम के थ्रू जो है किया जाता है। जितना हमारे जो बॉडी है, शरीर है, उसको कोऑर्डिनेशन करना है और कंट्रोल करना है, मतलब कि एक प्रकार से उसको नियंत्रित करना है और उसको सूचनाएं देना है, उसको जो है दो तरीके से या दो सिस्टम के द्वारा जिसको कंप्लीट किया जाता है या पूर्ण होता है। ये पहला जो रहता है उसको बोलते हैं हमारे पास जो है नर्वस सिस्टम कहते हैं, दूसरा को बोलते हैं Endocrine सिस्टम के नाम से जानते हैं। ठीक है, दो हमारे पास सिस्टम्स होते हैं, पहला है हमारे पास क्या, नर्वस सिस्टम और दूसरा है Endocrine सिस्टम्स। ठीक है, तो नर्वस सिस्टम और Endocrine सिस्टम में क्या अंतर है इसको हम थोड़ा सा भी समझ लेते हैं। नर्वस सिस्टम जो रहता है इसका इम्पैक्ट रहता है वो एग्जैक्ट रहता है, यानी कि इम्पैक्ट यानी कि इसका असर जो रहता है वो एग्जैक्ट जिस बॉडी पार्ट पर या जिस तरह से उसको असर करना है वो वहीं पर जाकर अपने इफेक्ट को जो है इसमें शो करेगा। और उस तरह से जो है इसका जो Endocrine ग्लैंड्स होता है इसका जो है इफेक्ट वाइड स्प्रेड, ये जो है वो अलग-अलग जगहों पर भी अपना असर जो है इसमें शो वो करते हैं। साथ साथ जो है नर्वस सिस्टम जो रहता है फास्ट वर्क करता है, यानी कि बहुत तेजी के साथ इसमें वर्क करता है, और Endocrine जो रहता है वो स्लो वर्क करता है। इसमें हम भी हम लोग पिट्यूटरी ग्लैंड होगा, थायराइड ग्लैंड होगा, पैराथायराइड ग्लैंड होंगे, एड्रिनल ग्लैंड होगा, इन सब चीज़ के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ से क्या निकलेगा, hormones निकलेगा। तो ये जो हार्मोन जब निकलता है तो hormones निकलता है तो वो हमारे बॉडी को किस तरह से कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन करते हैं, इसको हम इसके अंतर्गत समझेंगे। और नर्वस सिस्टम जो रहता है वो शॉर्ट लिव्ड रहता है, यानी कि कम टाइम के लिए जो है वो बनते हैं। और जो Endocrine रहता है वो जो है लॉन्ग लास्टिंग होता है, यानी कि लंबे समय तक ये जो है बने हुए। जैसे कि किसी में अगर hormones का स्रावन अगर हो रहा है तो वो hormones का स्रावन करना उसमें लंबे समय तक वो प्रक्रियाएं इसमें चलता रहेगा, और वे अलग-अलग hormones का प्रक्रियाएं जो है या उसका एक्टिविटी जो है अलग-अलग होता है, इसलिए मैं इसको जो है स्पेसिफिक नहीं बता रहा हूँ। ठीक है, अब उसके बाद देखिए यहाँ पर हमने लिखे हैं Endocrine system में hormones के थ्रू जो है बॉडी को कंट्रोल किया जाता है। Endocrine जो सिस्टम होता है उसमें hormones के थ्रू बॉडी को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। और endocrine gland जो रहता है इसकी स्टडी जो किया जाता है इसको बोलते हैं Endocrinology कहते हैं। यानी कि यहाँ पर हम लिखे स्टडी ऑफ endocrine glands. तो जितने भी हमारे पास endocrine glands पाए जाते हैं उसकी स्टडी जो है किसके द्वारा किया जाता है, Endocrinology के द्वारा जो है किया जाता है। अगर इसकी हम परिभाषा के तौर पर बात करें तो विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत endocrine glands का या अंतःस्रावी ग्रंथियों का अध्ययन किया जाता है उसको Endocrinology कहते हैं, ठीक है। अब ये जो है फादर ऑफ Endocrinology, जिसको बोलते हैं आपका थॉमस एडिसन को जो है फादर ऑफ Endocrinology के नाम से इसको जो है जाना जाता है, थॉमस एडिसन, ठीक है। आप इसको याद रखेंगे, थॉमस एडिसन इसको जो है फादर कहलाते हैं Endocrinology के, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर जो है टाइप्स ऑफ ग्लैंड की जो हमारे पास जो ग्लैंड्स पाए जाते हैं वो कितने प्रकार के इसमें जो है होता है। सबसे पहला जो रहता है इसको बोलते हैं endocrine ग्लैंड, जिसको हम अभी पढ़ने वाले हैं। दूसरा होगा हमारे पास एक्सोक्राइन ग्लैंड और तीसरा होगा हमारे पास जो है हेटेरोक्राइन ग्लैंड या जो है मिक्स ग्लैंड के नाम से इसको जो है जानते हैं, ठीक है। तीन ग्लैंड्स हमारे पास पाए जाते हैं, Endocrine, एक्सोक्राइन एंड जो है मिक्स ग्लैंड या हेटेरोक्राइन ग्लैंड्स के नाम से इसको जो है जाना जाता है। तो पहला जो रहता है इसको देखते हैं, endocrine ग्लैंड जो रहता है वो डक्टलेस रहता है। Endocrine glands में किसी भी प्रकार के इसमें डक्ट जो है वो नहीं पाया जाता, डक्टलेस होते हैं, ठीक है। और ये जो है अपना सिक्रेशन ब्लड में डालता है, इसका जितना भी सिक्रेशन होता है, हार्मोन जितने भी निकलेंगे उसको कहाँ डालेगा, वो अपने ब्लड में जो है वो डालने का काम इसमें करता है। एग्जाम्पल के तौर पर आएंगे इसमें पिट्यूटरी ग्लैंड होगा, थाइमस ग्लैंड होंगे, पीनियल ग्लैंड होगा और एड्रिनल ग्लैंड होंगे और इसमें पैराथायरॉयड ग्लैंड होगा, है ना। ये सारे चीज़ इसके अंदर का जो है वो आते हैं। उसी तरह से जो एक्सोक्राइन ग्लैंड होते हैं, एक्सोक्राइन जो है वो डक्टेड रहता है, इसमें डक्ट पाया जाता है, इसमें नलिकाएं जो है पाया जाता है और ये जो है बॉडी के बाहर जो इसमें सॉरी ब्लड के बाहर अपने सिक्रेशन को डालती है, ये ब्लड में मिक्स नहीं करते हैं। और इसके अंतर्गत आते हैं हमारे पास स्वेट ग्लैंड, पसीना की जो ग्रंथि है वो आता है, साथ साथ इसमें स्लाइवरी ग्लैंड आते हैं, स्लाइवा जिसमें लार ग्रंथि बोलते हैं हिंदी में, और एक होता है आपका ऑयल ग्लैंड या सीबेसियस ग्लैंड, यानी कि जो ऑयल होता है वो डक्ट युक्त रहते हैं, है ना, और ये अपने सिक्रेशन को ब्लड के बाहर डालते हैं। जैसे कि हमारी स्किन है, स्किन हमारा ऑयली हो जाता है, तो ऑयली क्यों होता है, क्योंकि जो है वो अपने सिक्रेशन है उसको ब्लड में नहीं डालता है। जैसे लार ग्रंथि है तो अपने लार को कहाँ डालता है, हमारे जो आ, खाना होता है उसको अच्छी तरह से लुगदी बनाने के लिए या उसको निगलने के लिए लार को जो है मिलाता है, तो वो भी एक प्रकार का जो है डक्टेड होता है। और हेटेरोक्राइन ग्लैंड इसको जो है आपके दोनों नेचर के होते हैं, इसमें जो है Endocrine भी होगा और जो है एक्सोक्राइन ग्लैंड भी होंगे। एग्जाम्पल एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर लिखा है पेनक्रियास, ठीक है। तो पेनक्रियास को मैंने पढ़ा दिया हूँ, तो अगर आप वो वीडियो हमारा नहीं देखें तो ऊपर आई बटन पे इसको लिंक दे दे रहा हूँ मैं, और डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दे रहा हूँ, तो वहाँ पर जाकर इसको आप देख सकते हैं पेनक्रियास को। तो पेनक्रियास में आपको ये समझने को मिलेगा कि कैसे ये मिक्स्ड ग्लैंड है, ये Endocrine और एक्सोक्राइन की तरह कैसे इसमें कार्य करता है, इसको आपको समझने को मिलेगा।
और Endocrine ग्लैंड्स के जो सिक्रेशन होता है इसको आपका hormones के नाम से जानते हैं। यहाँ पर hormones लिखा हुआ है, तो ये जितना भी इसका सिक्रेशन होता है इसको hormones के नाम से इसको जो है जाना जाता है, ठीक है। अब उसके बाद देखते हैं hormones जो है वो क्या है। Hormones क्या है भाई, आपको जानना तो जरूरी है। Hormones क्या होता है, अगर आपसे किसी से किसी ने पूछ दिया hormones क्या है तो क्या बताओगे उसको, तो hormones जो है अब देखते हैं आई एक्साइड मतलब क्या होता है, उत्तेजित करने वाला पदार्थ, ठीक है। Hormones एक प्रकार का क्या होता है, उत्तेजित करने वाला इसमें जो है वो पदार्थ होता है। और hormones टर्म को जो है आपका स्टार्लिंग ने दिया था सन 1905 में इसको जो है दिया था, ठीक है। Hormones क्या होता है, एक प्रकार का उत्तेजित करने वाला पदार्थ होता है। और इसको टर्म को, hormones टर्म को किसने दिया था, स्टार्लिंग ने दिया था सन 1905 में इसको दिया था। Hormones are not taken with food, इसको जो है इसको फूड के साथ या भोजन के साथ इसको ग्रहण नहीं किया जा सकता। भाई जितने भी हमारे पास hormones होते हैं तो उस hormones को जो है हम किसी भी भोजन के द्वारा इसको जो है ग्रहण नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर लिखा है आपका नॉन न्यूट्रिएंट केमिकल, ये जो है वो न्यूट्रिशन में नहीं होता है, ये हमारे जो ग्लैंड्स होते हैं वही सिक्रेट इसको करते हैं। They are synthesize in body, इसको जो है शरीर के अंदर इसको सिंथेसाइज किया जाता है, निर्माण इसको किया जाता है। फिर उसको फर्स्ट hormones डिस्कवर्ड सिक्रेटिन, ठीक है। फर्स्ट हार्मोन, फर्स्ट जो hormones उसको पहली बार जो hormones खोजा गया था उसको बोलते हैं सिक्रेटिन के नाम से इसको जानते हैं, जो कि आपका 1902 में इसको जो है खोजा गया था। आपको जो है किसने खोजा, आपका बाइलिस एंड जो स्टार्लिंग ने इसको जो है वो खोजा था, ठीक है। बाइलिस एंड जो है आपका स्टार्लिंग ने इसको खोजा था सन 1902 में, दो में, ठीक है। अब उसके बाद देखो यहाँ पर hormones के अन्य नाम, तो hormones के क्या-क्या अन्य नाम इसमें हो सकते हैं, तो देखो यहाँ पर प्राइमरी मैसेंजर भी बोलते हैं, केमिकल मैसेंजर भी बोलते हैं, और जो इसमें ऑटोकॉइड्स के नाम से इसको जानते हैं, ऑटोकॉइड्स के नाम से भी इसको जानते हैं, और प्राइमरी मैसेंजर एंड जो केमिकल मैसेंजर के नाम से भी इसको जाना जाता है। अब देखो यहाँ पर हमने लिखे हैं हार्म-, hormones जो रहते हैं हमारे पास, hormones सिक्रेटिंग ग्लैंड्स की उत्पत्ति, hormones सिक्रेटिंग जो ग्लैंड्स है उसकी उत्पत्ति कैसे हुआ है, यानी कि हम लोग जानते हैं कि तीन हमारे पास जो है जर्म लेयर होते हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म एंड जो है मेसोडर्म। तो कौन-कौन से जो लेयर है उससे कौन-कौन से जो हमारा हार्मोन सिक्रेटिंग ग्लैंड्स है उसकी उत्पत्ति होती है, इसको हम यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहले आएगा इसमें एक्टोडर्मा, तो एक्टोडर्मा से आपका पिट्यूटरी ग्लैंड्स हो गया, पीनियल ग्लैंड्स हो गया और एड्रिनल ग्लैंड्स हो गया, यानी कि एड्रिनल मेडुला, ठीक है, ध्यान रहे एड्रिनल ग्लैंड्स रहते हैं उसमें दो भाग होते हैं, मेडुला एंड कॉर्टेक्स। तो एड्रिनल मेडुला की जो ओरिजिन होती है वो कहाँ से होता है आपका एक्टोडर्मा से। मेसोडर्मा जो रहता है इसमें कहाँ से होता है आपका मेसोडर्म के द्वारा जो है इसमें एड्रिनल कॉर्टेक्स एंड जो है गोनाड्स, गोनाड्स में क्या आएगा ओवरी एंड जो है टेस्टिस इसमें अंतर्गत आते हैं। अब उसके बाद देखो एंडोडर्मस के द्वारा क्या होगा आपका थायराइड ग्लैंड्स होंगे, पैराथायराइड ग्लैंड होंगे, थाइमस ग्लैंड होगा और पेनक्रियास होंगे। तो ये जो है चार इसके द्वारा इसमें निर्माण जो है वो होता है, ठीक है। अब देखो hormones और एंजाइम में क्या समानताएं होती है, क्या दोनों में जो है समानता देखने को मिलता है। Hormones और एंजाइम में बहुत बार जो है कंफ्यूजन होता है स्टूडेंट्स को, तो यहाँ से वो कंफ्यूजन दूर हो जाएगा पूरा।
देखो दोनों क्या करते हैं, दोनों में जो है इसमें विसरण शो करता है, दोनों जो है विसरण शो करते हैं और ये क्या करेगा, पानी में घुलनशील होता है, दोनों जो है इसमें पानी में घुलनशील होते हैं। साथ साथ दोनों कम मात्रा में स्रावित होता है, दोनों की जो मात्राएं होती है वो कम होता है भाई, ज़्यादा मात्रा में स्रावित होगा ना तो गड़बड़ है, और कम होगा तो भी गड़बड़ है। तो ये जो है एकदम निश्चित मात्रा में स्रावित होने वाला पदार्थ होता है। और ये जो है शरीर, शरीर में संग्रहित नहीं होता, शरीर में जो है वो संग्रहित नहीं होते हैं। अपवाद के रूप में एक हमारे पास होता है थायरॉक्सिन हार्मोन, ठीक है। थायरॉक्सिन हार्मोन जो है वो अपवाद के रूप में है जो कि स्टोर होकर रहता है, बाकी कोई भी हार्मोन जो है स्टोर होकर नहीं रहता है, वो बनते रहते हैं और, और कम होता है, मतलब कि जो है वो बनेगा भी और ख़त्म भी होगा, बनेगा ख़त्म होगा, ऐसा इसमें जो है चलता है, ठीक है। जैसे कि आपका एल एच हो गया, यानी कि आपका एफ एस एच हो गया, ठीक है, ये हर समय जो है वो नहीं होता, ये जो है जब इसकी स्थिति आती है इसको बनना होता है तभी ये जो है बनता है, ठीक है। उसी तरह से आपका प्रोजेस्टेरॉन हो गया और एस्ट्रोजन हो गया, टेस्टोस्टेरोन hormones हो गया, ये जो है वो लगातार वो बनते रहते हैं और बिगड़ते रहते हैं, ऐसा होता है इसमें। और जो है स्पेसिफिक होता है, जो hormones होता है वो स्पेसिफिक होते हैं भाई, hormones एंजाइम जो है स्पेसिफिक, मतलब जिस प्रक्रिया को उसको करना है, जो भी एक्टिविटीज को करना है उसी के लिए उसी के जैसे इसमें hormones निकलेगा। जैसे कि आपका एफ एस एच रहते हैं, एफ एस एच क्या करता है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग hormones होता है, तो पुटिकाओं को जो है ग्रोथ करने के लिए ये हार्मोन चाहिए, तो ये केवल वही काम इसमें करेगा और कोई दूसरा काम इसमें नहीं करेगा। जैसे टेस्टोस्टेरोन है तो टेस्टोस्टेरोन क्या करेगा, टेस्टिस के अंदर जो है स्पर्म के निर्माण को जो है वो प्रेरित करेगा, बाकी और किसी काम को वो जो है वो नहीं करेगा। सेम उसी तरह से सब hormones का या एंजाइम का सबका एक काम जो है निश्चित निर्धारित होता है। ओके, उसके बाद होगा हमारे पास देखो नॉट टेकन विथ फूड, इसको जो है भोजन के साथ कभी भी ग्रहण नहीं किया जा सकता। अब उसके बाद देखो hormones और जो हमारे पास एंजाइम होते हैं उसमें असमानताएं क्या होती है, दोनों में डिफरेंशिएट क्या है, डिफरेंस क्या है दोनों में। तो देखो यहाँ पर, तो देखो इसमें हमने लिखे एंजाइम, देखो और एक तरफ लिखे हमने hormones. तो एंजाइम क्या होता है, इन्हें पुनः यूज किया जा सकता है, एंजाइम जो रहते हैं उसको पुनः यूज कर सकते हैं, लेकिन देखो हार्मोन जो रहता है इसको पुनः यूज़ नहीं किया जा सकता, hormones को पुनः यूज़ नहीं कर सकते हैं, केवल एक बार उसका उपयोग करेंगे और दोबारा उसका उपयोग हम नहीं करेंगे, पुनः नया बनेगा वो। लेकिन एंजाइम जो है एक बार बन गया है तो उसको पुनः यूज़ आप इसमें कर सकते हैं। उस तरह से जो है सभी एंजाइम जो है प्रोटीन होते हैं, जितने भी एंजाइम हमारे पास आ जाते हैं वो प्रोटीन होता है, लेकिन hormones है ना, hormones क्या होते हैं, अलग अलग नेचर के होते हैं। इसमें हार्मोन जो है वो कई जो है आपका फैटी एसिड भी रहेगा, कई जो है इसमें अभी हमने यहाँ पर डिफ्रेंशिएट किए हैं उसको कि कौन कौन से इसमें पाए जाते हैं, तो अलग अलग नेचर के होते हैं भाई hormones, है ना। अब देखो यहाँ से hormones का, सॉरी एंजाइम का सिक्रेशन ब्लड के बाहर होता है, एंजाइम का जो सिक्रेशन है वो कहाँ पर होगा, ब्लड के बाहर होता है, लेकिन hormones का जो सिक्रेशन होता है ब्लड के अंदर होता है, ब्लड के अंदर इसको डाला जाता है, ठीक है, एंजाइम बाहर एक्टिविटी करते हैं।
और एंजाइम का मॉलिक्यूलर वेट जो है वो हाई होता है, एंजाइम जो है उसका आणविक भार जो है उच्च रहता है और hormones का मॉलिक्यूलर वेट जो है वो लो होता है, कम होता है, इसका आणविक भार जो है वो कम होता है। अब देखो यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ hormones, तो इसमें जो है hormones की विशेषताएं इसमें क्या है, तो देखो बहुत कम मात्रा में स्रावित होता है, हार्मोन जो है बहुत कम मात्रा में स्रावित होता है और इसे बॉडी में संग्रहित नहीं किया जा सकता। अभी हमने इसको पढ़े हैं, इसको बॉडी में संग्रहित नहीं कर सकता। और ये जो है वेरी स्पेसिफिक, एक काम करने के लिए केवल वही हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होगा जो उसके द्वारा बनाया गया है, वो किसी एक से अधिक काम को नहीं करेगा, केवल एक ही काम को इसमें करेगा। उसके बाद होगा इसमें वाटर सॉल्युबल, ये जो है पानी में या जल में घुलनशील होते हैं और डिफ्यूजेबल होता है, ये जो है विसरित जो है वो हो सकते हैं और ये हमेशा टारगेट टिश्यू से दूर स्रावित होता है। ये हमेशा जो है कहाँ से होगा, टारगेट टिश्यू से दूर इसको स्रावन जो है इसमें देखने को हमको मिलता है। फंक्शन की बात करें तो ये जो होगा, फंक्शन की बात करें तो हम hormones का, तो इसमें ग्रोथ में, मेटाबॉलिज्म में, एक्सक्रीशन में, रिप्रोडक्शन में एंड जो है सॉरी रिस्पायरेशन में एंड जो है रिप्रोडक्शन, सभी में जो है वो hormones इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। बिना hormones के कुछ नहीं होता। एक प्रकार से बोला जाए तो हमारा बॉडी जो है hormones के थ्रू जो है वो चल रहा है। अब देखो यहाँ पर हमने लिखे नेचर ऑफ hormones, कौन कौन से नेचर के hormones होते हैं भाई, तो चलो यहाँ पर लिखे हमने एक तरफ नेचर, hormones और जो है endocrine ग्लैंड, यानी कि कौन से ग्लैंड के द्वारा इसको स्रावित किया जाता है। सबसे पहले आ जाएगा हमारे पास इसमें क्या आएगा, अमाइनो एसिड डेरिवेटिव्स, यानी कि अमाइनो एसिड से उत्पन्न होने वाले hormones. तो इसमें hormones का नाम होगा आपके थायरॉक्सिन होगा और इसमें एड्रेनालिन होगा, इसके बाद है आपका नॉर एड्रेनालिन, ठीक है, ये तीन hormones है। तो जो थायरॉक्सिन hormones होता है वो थायराइड ग्लैंड से, और एड्रेनालिन और नॉर एड्रेनालिन जो है आपको किससे, एड्रिनल मेडुला से जो है वो स्रावित होता है। उस तरह से आपका शॉर्ट पेप्टाइड, तो ये जो है आपका वेसोप्रेसिन, जिसको जो है ए डी एच के नाम से जानते हैं, ऑक्सीटोसिन एंड एम एस एच, ठीक है। तो जो हमारे पास पाए जाते हैं वेसोप्रेसिन एंड ऑक्सीटोसिन, ये जो है आपका हाइपोथैलेमस के द्वारा जो है सिक्रीट होने वाला होता है, और हाइपोथैलेमस कहाँ पाया जाता है, आपके पिट्यूटरी ग्लैंड्स में जो है इसका मेन इसका फंक्शन होता है। उस तरह से आपका जो एम एस एच जो है आपका anterior lobe of pituitary gland, तो anterior lobe of pituitary gland के थ्रू जो है वो स्रावित होने वाला होता है। फिर उसके बाद होता है हमारे पास लॉन्ग पेप्टाइड, तो लॉन्ग पेप्टाइड के थ्रू जो आपका जो इंसुलिन का स्रावन होता है, ठीक है, इंसुलिन hormones, लॉन्ग पेप्टाइड वाला जो इंसुलिन होता है, और इसमें जो है आपका T A P T H है ना, साथ से इसमें जो है टी सी एच जो है होता है, और जो ए सी टी एच, तो जो इंसुलिन होता है बीटा सेल ऑफ पेनक्रियास के द्वारा होता है, और पी टी एच जो है आपका पैराथायरॉयड hormones के थ्रू, और जो इसमें टी सी एच यानी कि थायरोकैल्सिटोनिन जो है ये किसके द्वारा होता है, थायराइड ग्लैंड के द्वारा होता है, ठीक है, जो कि आपका पैराफॉलिकुलर सेल्स के द्वारा स्रावित होते हैं। उस तरह से जो है आपका ए सी टी एच जो है आपका anterior lobe of pituitary gland के थ्रू इसको स्रावित होता है। उस तरह से आपका जो है ग्लाइकोप्रोटीन, तो ग्लाइकोप्रोटीन नेचर के कौन से होते हैं, तो इसमें एफ एस एच होता है, एल एच होता है और टी एस एच होते हैं, जो कि किसके द्वारा स्रावित होता है, anterior lobe of pituitary gland के द्वारा स्रावित होने वाला hormones है।
उस तरह से हमारे पास जो आएगा इसमें स्टेरॉइड, देखो तो स्टेरॉइड में आपका क्या होगा, एस्ट्रोजन होगा, प्रोजेस्टेरॉन होंगे, टेस्टोस्टेरोन होगा। तो एस्ट्रोजन जो है प्रोजेस्टेरॉन किसके द्वारा होता है आपका, ओवरी के द्वारा स्रावित होता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है आपका टेस्टिस के द्वारा स्रावित होता है। और मिलेनोकॉर्टिकॉइड जो रहता है एंड जो है ग्लाइको कॉर्टिकॉइड जो रहता है वो एडिनल कॉर्टेक्स के थ्रू जो है स्रावित होने वाला hormones होता है। उस तरह से आपका फैटी एसिड डेरिवेटिव्स, तो फैटी एसिड के द्वारा जो है आपका प्रोस्टाग्लैंडिन्स होते हैं, जिसको लोकल hormones के नाम से भी इसको जानते हैं, जो कि आपका सेमिनल वेसिकल्स के द्वारा इसको स्रावित होता है, जो कि आपकी स्पर्म में जो है मेल की स्पर्म में पाया जाता है। अब देखो यहाँ पर जो है कैटेगरी ऑफ endocrine ग्लैंड, तो endocrine glands के जो है कितने कैटेगरी में इसको जो है बांटा गया है, तो दो इसके कैटेगरी होते हैं। पहला है आपका जो है ऑर्गेनाइज्ड endocrine ग्लैंड एंड जो है नॉन ऑर्गेनाइज्ड endocrine ग्लैंड। तो ऑर्गेनाइज्ड endocrine ग्लैंड का अर्थ क्या होता है, देखो यहाँ पर लिखिए हमने, hormone secreting cells are present in cluster, in cluster, तो ये क्लस्टर में पाया जाता है, मतलब कि इसमें ग्रुप में जो है वो पाए जाते हैं। जो ऑर्गेनाइज endocrine ग्लैंड होते हैं इसके द्वारा जो हार्मोन सिक्रेशन होता है वो जो है एक प्रकार से ग्रुप में जो है वो स्रावित होते हैं, कि ग्रुप ऑफ सेल्स इसमें पाया जाता है जो कि इसको स्रावित करता है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे पिट्यूटरी ग्लैंड होगा, थाइमस ग्लैंड हो गया, एड्रिनल ग्लैंड हो गया, पैराथायराइड ग्लैंड हो गया, पीनियल ग्लैंड हो गया और थायराइड ग्लैंड हो गया। तो इसके द्वारा जो है वो एक प्रकार से ऑर्गेनाइज्ड endocrine ग्लैंड होता है। और नॉन ऑर्गेनाइज्ड endocrine ग्लैंड में क्या होगा, हार्मोन जो है secreting cells are present in scattered form, ये जो है फैले हुए रूप में रहता है, स्क्रैटेड रूप में रहता है, फैला हुआ रूप में इसमें रहता है। जैसे कि आपका गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्स के hormones हो गया, साथ साथ किडनी के hormones हो गया, साथ साथ इसमें जो है आपका हार्ट के जो है hormones हो गया, ये जो है इसमें इसमें बिखरे हुए रूप में इसमें पाया जाता है। अब देखो यहाँ पर hormones को हम इसमें देखते हैं, दो तरह के हमारे पास जो है इसमें hormones पाए जाते हैं। पहला होता है आपका सिनर्गेस्टिक hormones होता है, दूसरा है एंटीगोनिस्टिक hormones, ठीक है। सिनर्गेस्टिक एंड जो है एंटीगोनिस्टिक हार्मोन, तो दो hormones पाए जाते हैं। तो पहले देखते हैं इसमें सिनर्गेस्टिक hormones, तो इसमें देखो ये साथ साथ काम करते हैं, ये दोनों जो है वो साथ साथ काम करेंगे। जैसे कि आपका एफएसएच हो गया और एलएच हो गया, ये साथ साथ काम करते हैं। और एंटीगोनिस्टिक हार्मोन जो रहता है ये एक दूसरे के विपरीत कार्य करता है। ये जो हार्मोन जब इसमें स्रावित होगा तो एक दूसरे के विपरीत कार्य करेगा और ये जो है वो एक दूसरे के साथ में इसमें जो है वर्क वो करता है। तो देखो यहाँ पर हमने लिखे एग्जाम्पल के तौर पर इसमें क्या आ जाएगा हमारे पास, जिसमें ग्लूकोकॉन एंड जो इंसुलिन। ग्लूकोकॉन क्या करता है, ब्लड में शुगर की मात्रा को बढ़ाता है और इंसुलिन जो है उसको कम करने का काम करता है। उस तरह से एमएसएच जो रहता है यानी कि मेलेनोसाइट स्टिमुलेटिंग hormones, वह जो है आपका क्या मेटियोनिन, ठीक है। तो ये जो क्या है स्किन के जो है कलर को डार्क करता है, कौन सा हमारे पास एमएसएच, और जो है आपका मेटियोनिन जो है क्या करता है स्किन के कलर को जो है इसमें लाइट करता है, ठीक है। और टीसीटी यानी कि थायरोकैल्सिटोनिन एवं जो है आपका पीटीएच यानी कि पैराथायरॉइड हार्मोन, ये दोनों को क्या करता है, टीसीटी जो है मूत्र में कैल्शियम की मात्रा को बाहर करता है, मूत्र जो है तो यूरिया उसमें कैल्शियम की मात्रा को बाहर करता है। और पीटीएच जो है इंटेस्टाइन से कैल्शियम को अंदर डालता है, किसके अंदर, यूरिया के अंदर इसको जो है डाला जाए, यूरिन के अंदर इसको डालते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमने लिखे हैं पैरा hormones. पैरा hormones क्या चीज़ है इसको आप भी थोड़ा सा समझ लो, है ना। तो hormones का जैसा पदार्थ होता है जिसको बोलते हैं पैरा hormones, लेकिन endocrine ग्लैंड से स्रावित नहीं होता। या जो endocrine ग्लैंड से स्रावित नहीं होता लेकिन hormones के जैसे ही पदार्थ इसमें रहता है, जैसे कि आपका प्रोस्टाग्लैंडिन एंड जो है आपका Pheromones. आपने इन दोनों के बारे में बहुत बार सुना होगा, प्रोस्टाग्लैंडिन एंड Pheromones, आपको बहुत बार डाउट हुआ होगा ये दोनों क्या चीज़ है भाई। तो चलो यहाँ पर हम लोग समझेंगे दोनों को बारी बारी से, ठीक है। चलिए पहला हमारे पास आ जाएगा इसमें प्रोस्टाग्लैंडिन्स। तो इसमें देखिए प्रोस्टाग्लैंडिन हम लिखे सिक्रेटेड बाय सेमिनल वेसिकल, तो ये जो है सेमिनल वेसिकल के द्वारा इसको सिक्रेट किया जाता है, ठीक है। ये क्या है, इसको डिस्कवर किया जाता है, discovered by Alf von Elder ने इसको जो है डिस्कवर किया था। इसका फंक्शन क्या होता है, इसका कार्य क्या होता है, समझ लीजिए आप इसका। तो यूटेरस की स्मूथ मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करता है, जिसके कारण स्पर्म फेलोपियन ट्यूब की तरफ जो है आसानी से बढ़ सकता है। फेलोपियन ट्यूब की तरफ आसानी से उसको स्पर्म को बढ़ना है, तो उस स्पर्म को बढ़ने के लिए कॉन्ट्रैक्शन भी चाहिए, किसका, यूटेरस का। तो यूटेरस का कॉन्ट्रैक्शन किसके द्वारा होता है, इसी प्रोस्टाग्लैंडिन्स के द्वारा होता है, जिसके अंदर क्या आता है हमारे पास सेमिनल वेसिकल्स का जो इसमें आते हैं, ठीक है, जिसके थ्रू भी hormones का स्रावण होता है। अब उसके बाद आ जाएगा हमारे पास जो है Pheromones, ठीक है। तो Pheromones क्या है इसको समझ लीजिए। Pheromones जो है आपका एक प्रकार इसमें क्या होते हैं हमारे पास वेलेटाइल hormones होता है, ठीक है। वेलेटाइल hormones है जिसको एक, एक और नाम से जानते हैं, इसको एक्टो hormones भी बोलते हैं, और इसमें सेमियो केमिकल्स के नाम से इसको भी जाना जाता है। इसका फंक्शन क्या होता है, डेंजर सिग्नल्स को देते हैं, साथ साथ एग्रीगेशन करते हैं एंड जो अलार्म सिग्नल को इसमें देते हैं। डेंजर सिग्नल जैसे कि किसी एनिमल्स होता है उसके थ्रू ये जो है उसके बॉडी के बाहर निकलता है, जो कि उसको आ, ये दूसरे एनिमल को सिग्नल देता है कि यहाँ पर कुछ खतरा है। एग्रीगेशन मतलब होता है इकट्ठा होना, जैसे कि हनी बी हो गया, चींटी हो गया, तो वो जो है एक लाइन पर सीधी जो है चलते हैं। चींटी तो कैसे उसमें चलता है, वो जो है Pheromones को छोड़ता है, यानी कि अपने बॉडी के द्वारा एक गंध को छोड़ते हैं जो उसको पहचान, रास्ते पहचानने में मदद करता है। इसी को Pheromones के नाम से इसको जानते हैं। को तो हम कुछ यहाँ पर Pheromones के यहाँ पर हमने लिखे हैं एक तरह Pheromones और ऑर्गेनिज्म। जैसे कि हनी बी में जो रहता है इसको बोलते हैं हमारे पास जो है इसमें गेरिडियोल के नाम से इसको जानते हैं, और कैट के अंदर जो होते हैं आपका सीबिटोन कहते हैं। उस तरह से आपके स्किल मौत के अंदर जो रहता है उसको जो है आपका बॉम्ब कॉइल के नाम से इसको जहाँ बॉम्ब कॉल के नाम से इसको जानते हैं, बॉम्बे कॉल। और जो है मस्कडियर यानी कि कस्तूरी हिरन के अंदर जो है आपका मस्कॉन रहता है। ये बहुत बार पूछा गया है, कस्तूरी हिरन के अंदर जो है वो क्या पाया जाता है, कौन सा Pheromones होता है, तो इसमें होता है हमारे पास कौन सा आपका मस्कॉन होता है। थोड़ा सा इसमें उल्टा हो गया है, इधर ये जो ऑर्गेनिज्म लिखा है वो इसको इधर होना था, Pheromones को जो है इधर होना था, थोड़ा सा मेरे से मिस्टेक हो गया है, तो आप इसको ठीक कर लेंगे, ठीक है। Pheromones में क्या आ जाएगा हमारे पास जो इसमें वो इधर आ जाएगा, है ना, इधर वाले में, और ऑर्गेनिज्म आपका जो है इधर चला जाएगा। थोड़ा सा मेरे से लिखने में थोड़ा मिस्टेक हुआ है, ठीक है।
तो ये हो गया हमारे पास। आई होप आज का जो हमारा वीडियो है वो आपको पसंद आया होगा। तो देखते रहे हमारा यूट्यूब चैनल। धन्यवाद, थैंक यू।